आल इंडिया मिली कॉंसिल की जानिप से हिदराबाद में त्री डेज और्गनाजेशनल ट्रेनिंग वर्क्शॉप रखा गया था जो काफी कामियाब रहा इस वर्क्शॉप में मुल्क भर के तमाम रियासतों से मिली कॉंसिल के जिम्मेदार शिर्कत कर मिली मसाइल पर काम करने के लिए तमाम लोगों ने अपने राय रखी है और इन्या मिली कॉंसिल एक इसी और्गनाजेशन है जो मुसल्मानों से जुड़े हर मसाइल पर काम करती आ रही है दरासल मिल्ली कॉंसिल 1922 में कलमे की बुनियात पर बनाई गई थी जिसमें हर मसलक के ओल्माई कराम भी शामिल है मिल्ली कॉंसिल की जानिब से दस्तूर हिंद और मुल्क में अमनों अमान को बर्खरा रखने के लिए कई ऐसे बड़े प्रोग्राम और्गनाईस किये गए हैं जिसमें कई सेकुलर पार्टिस के लीडर्स मुक्तली मसलक के ओल्माई कराम को एक लॉर्फर्म पर जमाग कर फिरकापरस ताखतों के खिलाब मिलकर लणने का एलान किया गया है हिदराबाद में रखे गए त्री डेस वर्क्शॉप के जरीए कई एक ऐसे सोबजाद में फैसले लिये गए जिसमें पॉलिटिकल अफेर्स, मीडिया और ब्रोडकास्टिंग, लीगल एड्स, एजुकेशन, यूद सर्विस के अलावा कई दिगर बड़े मुद्दे शामि रही है, इस वर्क्शॉप में असंबली और पार्लिमेंट में मुसल्मानों की ख्यादत की घर्ती तेदाद और मुसल्मानों में कमज़र ख्यादत के अलावा, नौजवानों में सियासी बेदारी लाने वाले आहम इशुस पर काफी बहता डिसकॉशन किया गया है, इस मौक की नज़र है और और अल इंडिया मिली कॉंसिल मुझश्टा तीस बरसों से मुक्तली प्यशुस पर काम कर रही है, और यहां जो यह तीन दिन का वर्क्शॉप था, वो इसके जायजे के लिए है, अभी भी आज यह चला है, कि हमें मुस्तक्बिल में इस मुल्क में अकलियत मुसल्मानों और आम शहरियों की जानवाल की हिफाज़त के लिए, उनकी तालीम के लिए, उनकी तरक्वी के लिए, मजभ की हिफाज़त और मजभ की इशाद के लिए, जो दस्तूर हिंद ने हक दे रखा है, उसका इस्तेमाल किस तरह किया जाए, अदालतों के जरीए, सहा काफियों के जर्येद मीडिया चाहे अलक्टरॉनिक मीडिया हो सोशल मीडिया हो या प्रिंट मेडिया हो इसके जर्येद तरह क्या मन्सुवबंदी होनी चाहिए इस मुलक के लोगों के लिए उस सब बात आज हुई है और नजजीद होगी है हिदराबाद में इस अरबी कालेज में अलमाहदुल इसलामी में आलि इंडिया मिली कौंसल के जेरे इहतमाम और इंतजम सियरोजा वर्कशाप का इनकाद हुआ है जैसा कि आप देख रहे हैं मजमे को आसाम से लेकर केरला तक तमाम रियासतों से यहां मंदुबीन मदुवईन तश्रीव लाएं हैं इसका वाहिद मुखस्द यह है कि मौजूदा मुल्क के हलाद के पेश नजर हम अपनी अपनी रियासतों में किस तरह से अमन और आमान की फिजा को बर खरार रखें और खास्तों से मिल्द इस्लामिया में इत्वाक और दियाद की फिजा को खाइम करें और हमारे बच्चे और बच्चियों के मुस्तख्विल के लिए कि वो रवशन हो ताबनाक हो दरक्शा हो हर इत्वार से यह दिन और शरीयत के इत्वार से और दिनी और असली आला तालीम एज्यूगेशन के इत्वार से वगेरा जो अगराज और मकासिद हैं उनके तालुक से एक तर्बियत गाहे एक वरक्शाप है जो इहां मनाखिद हुआ है और तीन दिन से यह जारी है मुख्तलिफ शेशन्द के लिए मुख्तलिफ हनामीन मोजवा तक खे गए हैं आज यह उसका आखरी दिन है आज इंशालला मुख्तलिफ तक इसका इखताताम है इनको समझाए गया है बताए गया है कि अपने अपने सूबों में वो मुसल्थल काम करें हरकियत हो यह मुताहरी करें और जब जरूरत पेश आवे तो हम दोगों से मरकज देहली से वर रापता रखें यहां पर जो आल इंडिया मिली कॉंसिल के जो जो मदारान थे और इसके तहट जो बारा डिपार्टमेंट्स हैं याने शोबजात हैं उनके लिए एक वर्कशाप रखा गया था और खासकर जो मुक्तलिफ रियासतों से जो तालुक रखते हैं एक्सपर्ट्स उनको यहां पर मदू किया गया था उनके साथ डैलाग किया गया उनसे और मशुर्य तलब किये गए कि मौजूदा जो सुरतिहाल है मुलक की जो मजमुए सुरतिहाल है उस पर गवर फिकर किया जाया और लाए अमल बनाया जाया यहूं तो मसलसल आल इंडिया मिल्ली कौंसिल काम करते आ रही है माजी में भी आपने देखा कि अगर इसका तारीख को अगर देखेंगे तो टा से मरकज में मैनरेटी वेलफेर का जो वजारत का जो वजारत थी उसको बनवाने में आल इंडिया मिल्ली कौंसिल ने बहुत आहम रोल अदा किया उसके तरस पर तमाम रियासतों में एक अलिदा से अखिलियती भाइबूद यानिनरेटी वेलफेर डिपार्टमेंट उसको बनवाया गया और साथी साथ कई एक आसाम में हमारे वहां पर जो रियासति सेदर हैं अबदुर रशीद चौधरी साहब सिटिजन शिप को लेकर के वो है कोर्ट एडूकेट थे हुकुमतिय सत्य पर बहुत वहां पर वह काम किये हैं और साथी साथ जो आसाम में जो मुसलम चेंगाल है तरपरदेश है और मुल्क के कई दिगर रियासते हैं जहां जहां पर भी हालात ऐसे बनते गए जहां मुसल्मानों को एक जरूरत मैसूस हुए कि क्या आगे की पॉलिसी होनी चाहिए क्या स्ट्राटिडी बनानी चाहिए उस पर भी वह गोर क्या तो आज यहां प खालक है और मीडिया डिपार्ट्मेंट है और दिगर जो डिपार्ट्मेंट में उसमें भी मह मैमें मेंवर हूं लेकिन आज मुझे बड़ी मसर्द वी कि जो मेरा जो डिपार्ट्मेंट था उसमें कई एक मुल्क से Фॉस्पॉर्ट अहां पर आये थे और खासकर हमारे ऑल JF मुस्लिम पर्सनला बोर्ड के जो जनल सेकेर्टी हैं खालिज सफफळ रह्मानी साहब और आल-इंडिया मिल्य काइंसिल के जो गोमी नायब सदर हैं अनिस्ट रह्मान साथ और शाव मुस्तफा रिफाई जलानी साहब जो अस्टन जनल सेकेर्टी हैं इनके लावा आउनलाइन से निजाम अदिन शेख सहाब और दिगर हज़ात ने भी जुड़कर अपनी बात को रखी तो यहां पर अब जो पॉलिटिकल जो सिच्वेशन जो क्राइसिस हैं मुल्क में जो चल रहे हैं मुसल्मानों को इन हालात में क्या करना चाहिए कुल मिलाकर यहां यही बात निकल कर आई कि अब मुसल्मानों को किसी पार्टी से मुनसलिक होकर अपने आपको पेश करना नहीं है जो भी फिरका परस्ताखतों को हराने की सकत रखता है उनके साथ जाएं अपने आपको एक पार्टी से जोड़कर एक महदूत रख करके हमको अपना आगे का मुस्ताकुल बनाना नहीं है मिसाल के तोर पर जहां पर अभी तिलंगाना की बात की गई यहां पर केसियार जो बहुत अच्छा जहां के चीफ मिनिस्टर काम कर रहे हैं उसे तरी तरीक से टैमिलनार में हैं और कैरला में हैं और मुलक वस्ट मिंगाल में ममता बिनर जी हैं यह यहां पर अच्छा काम कर रही है इन लोगों को और मश्बूत करने की ज़रूरत है और साथी साथ जहां पर हमने जिनको ओर दिया है और जिनको हमने उम्मीद उनसे लगाई थी कि यह कुछ करेंगे तो यह उस पर काम नहीं करें हैं उन पर भी गोरोखोस किया गया और जो मैनिफेस्टो जिसे कहते हैं जो दो फेस में एलेक्शन्स जो मुल्क में 12, 2022 और 2023 में जो असंबली एलेक्शन्स होने जा रहे हैं उनके लिए दो फेस पर उसको डिवाइड किया गया है पहले मरहले में जो 2000 माई के अंदर जितने भी स्टेट साथ स्टेट आ रहे हैं जिसमें करनाटक भी शामिल है मेगालिया शामिल है गुजराश शामिल है यह स्टेट को पह आपकर भी जाकर के बाद अबता काम किया जाए तो कुल मुलाकर